नमस्कार, आप देख रहे हैं City News Mumbai. Ganpati visarjn पूर्व से हमने सिटी न्यूज़ ने मुहिम शुरू की थी कि मीरा bhayandar में ganpti visarjn मल मूत्र वाले stp पानी और गटर के पानी में, जो कि jaisal park की khadi में छोड़ा जाता, वहां पर किया जा रहा है। इस संदर्भ में कांग्रेस ने भी काफ़ी आंदोलन किया। कल उन्होंने श्राद्ध, भाजपा का श्राद्ध किया, मुंडन किया, विष्ठा को समंदर के अंदर उन्होंने डाला और आज मीरा bhayandar महानगर पालिका में श्राद्ध के लड्डू बांटे। भाजपा की तरफ से हमने जिला अध्यक्ष रवि व्यास से संपर्क किया था कि वो अधिकृत प्रतिक्रिया दे कि भाजपा का मीरा bhayandar में श्राद्ध किया गया, वो सामने नहीं आए। लेकिन हर सवाल का बड़ी बेबाकी से जवाब देने वाले विधायक गीता जैन इस वक्त हमारे साथ में। आइए उनसे जानते हैं इस आंदोलन को गीता जैन कैसे देखती है।
आंदोलन करना ये विरोध पक्ष का काम ही होता है और वो उसी तरह से करते भी रहेंगे, एक्सेप्टेड है। उन्होंने आंदोलन किया, ये उनका विरोध पक्ष होने के नाते काम था। हर वो पार्टी जो विरोध में होती है वो आंदोलन करती है, तो ये कोई नई बात नहीं है कि विरोधी पार्टी ने आंदोलन किया। लेकिन ये बात आपके साथ मैं सहमत ज़रूर हूँ कि हमारे stp के कामों में सुधार लाने की बहुत ज़रूरत है। दो बार विज़िट मैंने भी की थी और ये मेरा लेटर भी दिया है मैंने आयुक्त को कि आयुक्त को दिया है, महापौर को भी दिया है। उस समय महापौर ज्योत्सना हसनाले जी, इन पाँच सालों में डिम्पल जी थे, उसके बाद ज्योत्सना जी थे, तो उनको भी मेरा संज्ञान है कि आप प्लीज़ stp पे थोड़ा ध्यान रख के इस पे काम कराया जाए। और आमदार होने के नाते मैंने वापस उसके बाद विज़िट भी की, जहां मैंने पाया कि stp ठीक नहीं है, वो तुरंत आयुक्त के संज्ञान में लाया। लेकिन समहाउ हमारे stp के काम अभी तक उस स्तर पर नहीं सुधरे हैं जितने के होने चाहिए। हालांकि कॉरपोरेशन ने ये वायदा किया है कि हमारी तरफ से कोशिश जारी है कि हम दिनों दिन उसमें सुधार लाएं, लेकिन अभी भी लोकल लोगों की काफ़ी सारी शिकायतें हम तक आ रही हैं। और मैं कोशिश ये करती हूँ कि आयुक्त को ये संज्ञान देकर हम जल्दी से जल्दी stp को कैसे सुधारा जाए उसके लिए काम करें। और आप देखेंगे कि एम ओ यू में उसे पानी को रिसाइकल करके वापरने योग्य तक का बनाना है, ना कि छोड़ना है जैसे आप कर रहे हैं। बिल्कुल मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि उसे छोड़ना नहीं है। हर एक चीज़ को जैसा समय लगता है इस चीज़ को भी शायद समय लग सकता है, लेकिन ये बात ज़रूर मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि बहुत जल्दी इस काम का संज्ञान लेके उसे कैसे जल्द से जल्द किया जाए, क्योंकि अमृत टू में हमने बाकी के stp के लिए डाला है तो वो भी मंजूर होके आ जाता है, तो जो बाकी का काम है तुरंत ही ख़त्म हो जाएगा।
Maharashtra pollution Maharashtra pollution control board ने दो हज़ार उन्नीस में महानगर पालिका को पाँच लाख पंद्रह हजार रुपये पर डे फाइन मारा है। बावजूद उसके मनपा प्रशासन की आंख नहीं खुली, कोई इंप्लीमेंट नहीं है। उन्होंने बाकायदा ऑटो stp प्लांट का दौरा किया, सभी के सभी बंद पाए गए। माना कि भाजपा सत्ताधारी है, कहीं ना कहीं वहाँ भी वो जिम्मेदार है, लेकिन उनसे ज़्यादा जिम्मेदारी प्रशासन की है। अगर सत्ताधारी गलत काम कर रहे हैं तो प्रशासन का काम आयुक्त का रोकने का है। आयुक्त क्यों इसमें नाकाम रहे?
देखिए, आयुक्त की नाकामी, वो आप आयुक्त से बात करें तो वो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि उन्होंने भी अपनी तरफ से कुछ ना कुछ कोशिशें ज़रूर की होगी। आ, तो
मैडम, अगर, अगर आज जो आयुक्त कोशिश करते तो stp प्लांट का पानी, शहर के गटर का पानी, bhayandar वेस्ट के पूरा समंदर में छोड़ा नहीं जाता। अगर कोई इंप्लीमेंट होता तो सीधा पानी नहीं छोड़ा जाता।
सर, बहुत सारी जगह बहुत सारी जगह मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, लेकिन बहुत सारी जगह यही प्रैक्टिस चल रही है। हमसे बड़ी कॉरपोरेशन में भी चल रही है, हमसे छोटी में भी चल रही है। लेकिन मैं फिर कहती हूँ कि इसका मतलब ये नहीं कि हमें भी ये करना चाहिए।
वही तो बात आती है।
मैं बिल्कुल मैं बिल्कुल इस मामले का दखल लेके तुरंत ही उसको कैसे सुलटाया जाए उसके लिए मेरी कोशिश हंड्रेड परसेंट रहेगी। और आपको विश्वास दिलाती हूँ कि आने वाले समय में ये बहुत जल्दी सुधरा हुआ दिखेगा कि हमारा stp चल रहा है और हम पानी वहाँ रिसाइकल करके छोड़ रहे हैं।
लेकिन मैडम दो हज़ार चौदह में में पाँच सौ करोड़ रुपए आया, फिर दो सौ करोड़ रुपए, करीब सात सौ से आठ सौ करोड़ रुपए इसके ऊपर खर्च किया गया। और मनपा अधिकारी आज भी कहते हैं कि jaisal park का प्लांट बिल्डर का बनाया हुआ है, उन्नीस सौ पंचानवे का है, तो उसे अपडेट करने का काम तो महानगर पालिका का ही था।
जी हाँ, बिल्कुल मैं मानती हूँ, क्योंकि jaisal park एरिया उस समय के नकाशे में शामिल था जहाँ stp प्लांट को आना है। जहाँ जहाँ stp लगेगा, इनफैक्ट bhayandar पश्चिम, उत्तन राई डोंगरी और bhayandar ईस्ट का जो पुराना हमारा गांव है नवघर वगैरह, वो एक्सक्लूडेड थे। तो jaisal park उसमें इंक्लूडेड था और बिल्कुल वहाँ stp प्लांट जल्दी से जल्दी चालू होके मैंने फिर कहा कि ये जो आप कह रहे हैं कि पानी बिना आ, प्रक्रिया छोड़ा जा रहा है, मैं सहमत हूँ, मैंने भी देखा है, लेकिन हम मैं आपको विश्वास इतना ही दिला सकती हूँ जो अभी तक नहीं हुआ किसी कारणवश, उसे जल्द से जल्द कराने की मैं कोशिश करती हूँ।
अभी जल्दी दुर्गा देवी का आने वाला है कार्यक्रम, और फिर वहाँ पर एक बार जिस तरीके से गणपति का विसर्जन हुआ है, क्या वाकई में इस बार वहाँ पर मलमूत्र में दुर्गा देवी का भी विसर्जन होगा? एज अ विधायक होने के नाते आप क्या गारंटी देते हो पब्लिक को?
शकील जी, आपका ये जो मल मूत्र बार बार कहना है, मैं फिर कहूँगी कि stp में वो सब कचरा तो निकाला ही जाता है, ये बात अलग है कि उसे प्रक्रिया नहीं की जाती, लेकिन मल मूत्र भी छोड़ा नहीं जाता। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट ये करूँगी कि इस तरह से बात करके लोगों की धार्मिक भावना को ना दुभाए। फिर कहूँगी कि ये कोशिश मेरी ज़रूर रहेगी कि वहाँ प्रक्रिया होके स्वच्छ पानी ही डाला जाए और इनफैक्ट स्वच्छ पानी का हम री उपयोग कर सकते हैं गार्डन वगैरह में, हमारी कोशिश वो ही रहेगी। और बहुत जल्दी उस दिशा में मेरी तरफ से भी मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि जल्दी से जल्दी ये काम पूर्ण कराने की मैं कोशिश करती हूँ।
मैडम, आप हम पे आरोप लगा रहे हैं कि हम भावना हम, हम आप हमको कह रहे हैं कि हम भावना दुखा रहे हैं, लेकिन आज किरण नाला हो गया, चाहे कोलीवाड़ा का नाला हो गया, जहाँ पे सीधा कनेक्शन समंदर में छोड़ा जा रहा है, वो भी तो मलमूत्र वाला ही पानी है।
मैं आप पे आरोप नहीं लगा रही।
stp प्लांट की तो बात की बात है।
मैं फिर कहती हूँ कि अभी तक जो हो रहा है उसे रातों रात नहीं बदला जा सकता, लेकिन बहुत जल्दी ये कैसे सुधारा जाए इस मामले में मैं प्रशासन के साथ मिलके, अभी तक सर जी अभी तक ऐसा था कि प्रशासन वहाँ जो बॉडी बैठी थी बीजेपी की ही थी और मैं भी बीजेपी से हूँ, लेकिन शायद मेरा हस्तक्षेप उसमें नहीं था।
नहीं, दुर्गा देवी विसर्जन का क्या होगा?
तो आगे बहुत जल्दी मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि नहीं होगा तो मैं निधि स्पेशल लाके भी ये काम जल्दी से जल्दी पूर्ण कराऊंगी।
ठीक है, तो आपने देखा विधायक गीता जैन ने विश्वास दिलाया है कि आने वाले जो विसर्जन है, जो धार्मिक भावना है, उसको कहीं पे आहत नहीं होने देंगे। प्रक्रिया को अच्छे से बनाया जाएगा, गतिशील बना के शुद्ध पानी बना करके समंदर में छोड़ा जाएगा। इस तरीके का उन्होंने आश्वासन दिलाया और बात बात में ये भी कहा कि सत्ता में भाजपा में उस वक्त वो जरूर थे, लेकिन निर्णय प्रक्रिया में वो बहुत दूर तक थी, उनका कोई रोल नहीं था। तो आप समझ सकते हो कि उनका इशारा किस ओर था। इसी तरीके की खबरों के लिए मेरे यानी शकील शेख के साथ बने रहे, देखते रहे City News Mumbai.